आज का जो पूरा टाइम निकला है हमारा वो सारा बारिश में निकला है और हमारे साथ बाइक रही pulsar n160, बहुत ही प्यारी बाइक है। इसको काफ़ी ज़्यादा चला है बारिश के अंदर, 2-3 परफॉर्मेंस वीडियो भी बनाए इस बाइक के और माइलेज टेस्ट भी किया है। काफ़ी सारी चीज़ें देखने के बाद और चलाने के बाद कुछ बातें इस बाइक के बारे में जो आप सभी को बतानी है। इस बाइक का एक डिटेल राइड रिव्यू होने वाला है और हो सकता है कि बारिश के अंदर जो क्लिप जो मैंने रिकॉर्ड की थी उतनी प्रॉपर रिकॉर्ड ना हुई हो, लेकिन फिर भी आप उनको एंजॉय ज़रूर करोगे। थोड़ी सी मजाक मस्ती हुई थी बाइक के साथ, तो वो क्लिप भी मैं आपको आगे चल के वीडियो में दिखाऊंगा। और इस वीडियो में इस बाइक की सभी डिटेल, चाहे वो बाइक का चलने का रंग ढंग हो, कैसे चलती है बाइक, या फिर परफॉर्मेंस हो, क्लच हो, गियर्स हो, मतलब हर एक चीज़, ब्रेक्स हो, हर एक चीज़ के बारे में डिटेल से बात करने वाले इस वीडियो के अंदर। और देखने वाले कि आखिर में अपनी न्यू pulsar n160 किन किन मायनों में बेहतर निकल कर सामने आती है। तो इस वीडियो में इस बाइक का डिटेल रिव्यू आप सभी देखने वाले। साथ ही आपको बताना चाहूँगा, हेलो दोस्तों, मैं आप सभी का दोस्त rider VEER JI अपनी पूरी राइडर फैमिली का स्वागत करता हूँ आज एक नई वीडियो के अंदर। भाई जूतों में पानी भर गया पूरा, अभी तक जूतों में पानी नहीं भरा था, लेकिन बारिश में काफ़ी भीग लिया था मैं, लेकिन अभी भर चुका है पूरे जूते पानी है। देखो दिख रहा है, हो नहीं दिखा सकता अभी, एक सेकेंड अभी दिखाता हूँ। देखो इतने पानी में चले जाते हैं तो फिर पानी तो भरेगा ना जूतों में। लेकिन राइड रिव्यू तगड़ा हो गया आज अपना, हर एक चीज़ एक्सप्लेन करके बताऊंगा मैं बाइक के बारे में आप सभी को। काफ़ी देर से चला रहा हूँ मैं और इस बाइक की माइलेज टेस्ट भी की है मैंने, चैनल के ऊपर आप सभी देख लेना। और हर तरह से बाइक को चलाया, पानी में भी काफ़ी चलाया है, भगाया भी है, टॉप स्पीड चेक किया है, 0 to 60 देखा है, 0 to 100 देखा है, तो हर चीज़ देखी है मैंने बाइक की। और जो माइलेज भी निकाली थी ना अपनी, वो मिनिमम माइलेज थी। बाइक को आप रफ चलाओगे तो इतना तो माइलेज आप <laughs> बाइक से मतलब मिल जाएगा आपको इतना माइलेज, वो माइलेज अपन ने चेक किया है। तो अभी तो राइड रिव्यू का बारी है और राइड रिव्यू के साथ साथ बाइक की ऑफ रोडिंग भी हो रही है अच्छी खासी, पानी टेस्ट हो रहा है। देखो भाई साहब आगे तो काफ़ी ज़्यादा पानी है, ओ तेरी, अरे यार कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ रहा है बाइक पे वैसे सही बताऊं तो। देखो भाग भी लेगी यहाँ पे, बहुत ही आराम से आ रही है यार, बहुत ही आराम से, पता भी नहीं लगा। मुझे लगा था कि पानी, जब पानी भरा होता है ना तो साइड में से कोई गाड़ी या फिर कुछ भी निकलता है तो पानी की लहरें है ना, उनकी वजह से ज़्यादा पानी के अंदर अपनी बाइक थोड़ी सी उससे दूर भगती है, मतलब पानी की लहरों के साथ हो जाती है। लेकिन अभी ये बाइक तो आराम से निकल के आ रही थी यार। वो तो ज़्यादा रेस इसलिए नहीं दे रहा था क्योंकि फिर पानी इसके ऊपर से आ जाता और मेरे पे गिर जाता भाई। खैर मेरे पे पानी तो गिर ही रहा है बारिश का, लेकिन फिर भी थोड़े इस पानी, ये पानी थोड़ा गंदा है ना <laughs> ऊपर वाला पानी साफ है।
कोई नहीं, अभी अपन मेन हाईवे पे चढ़ जाएंगे यहाँ से और उसके बाद फिर राइड रिव्यू अपना स्टार्ट करते हैं। देखो सबसे पहले तो एक चीज़ बता देता हूँ, बाइक है ना, बाइक बहुत ही स्मूथ लगती है यार चलाने में। मैंने N250 के बारे में आपको बताया था यार, बहुत ही स्मूथ लग रही है और इसमें भी वही फील है। और शायद नहीं, कन्फर्म मैंने बजाज वालों से पूछा था, कन्फर्म है जो पल्सर N250 के अंदर आपको जो इंजन देखने को मिला है वही इंजन है, बस 165 सीसी का है, उसमें 250 सीसी का है, लेकिन जो पैटर्न है इंजन का सेम पैटर्न इंजन है और वही रिफाइनमेंट लेवल आपको इस बाइक में देखने को मिलेगा। सर्विस इंटरवल भी, मतलब वैसे तो आपको 5000 किलोमीटर पे एजेंसी तो जाना होगा, लेकिन एजेंसी में आपकी जो मेन सर्विस है ना वो 10,000 किलोमीटर पे ही होगी। 5000 किलोमीटर पे चेक की जाएगी बाइक, कोई इशू तो नहीं है बाइक के अंदर। और 10,000 किलोमीटर पे बाइक का जो ऑयल है, इंजन ऑयल है, उसको चेंज किया जाएगा। 10,000 किलोमीटर पे इंजन ऑयल चेंज होगा। तो जो आपकी एक सर्विस के बाद जो दूसरी सर्विस होगी उसकी कॉस्ट ना के बराबर रहेगी, कोई 20, 30, 50 रुपये, 150 रुपये लास्ट, 150 रुपये वो चैन ल्यूब्रिकेशन के लेते हैं। मेरी पल्सर N250 में जो एक चेकिंग वाली जो सर्विस होती है ना, जिसमें इंजन ऑयल चेंज नहीं होता है, ओनली टॉपअप किया जाता है इंजन ऑयल और बाकी चेक की जाती है बाइक, उस चीज़ के 150 रुपये लगे थे लास्ट टाइम जो मेरी N250 की सर्विस हुई थी। तो ये काफ़ी अच्छा लगा था मुझे। एक 250 सीसी की बाइक मैं चला रहा हूँ, पावर भी काफ़ी अच्छी है और 150 रुपये में सर्विस हो गई यार ऑफिशियली, वो भी एजेंसी से। <laughs> तो काफ़ी सही लगा कि इतने कम price में ना। तो वही सेम चीज़ यहाँ भी रिपीट की गई है, आपको वही सेम सर्विस मिलेगी। 10,000 किलोमीटर पे इंजन ऑयल चेंज होगा बाइक का, लेकिन 5,000 किलोमीटर पे आपको एजेंसी ज़रूर ले जानी होगी। मैं आपको दोबारा बता देता हूँ, कभी आप एजेंसी ना लेके जाओ बाइक को, क्योंकि चेक करते हैं बाइक में कोई कमी तो नहीं है, परफेक्ट चल रही है नहीं चल रही है, जो भी इन सब चीज़ों के बारे में। तो ये तो था सर्विस के बारे में और थोड़ा सा स्मूथनेस के बारे में। इस बाइक इंजन बहुत ही लाजवाब है यार, जो बजाज ने नई पल्सर अपनी निकाली है, चाहे वो 250 हो या फिर 160 हो, दोनों बाइकों में स्मूथनेस तो बहुत ही बढ़िया है। मैंने बजाज में पहली बार इतनी स्मूथ बाइक देखी यार, गजब, मज़ा आ जाता है। हाँ, एक चीज़ और बता देता हूँ कि काफ़ी लोगों को ये शिकायत है बाइक से कि पावर कम दी गई है बाइक के अंदर और 2 वाल्व इंजन है, 4 वाल्व इंजन नहीं है। तो बात यह है, बेशक 2 वाल्व इंजन हो और पावर 16 HP की हो, 16 bhp power भी ठीक है। मैंने बाइक चला के देखी है, यहाँ बारिश का मौसम है और मतलब इतना सही नहीं है बाइक को भगाने के लिए, लेकिन फिर मैं इसको 120 तक लेके चला गया था और इतना काफ़ी होता है 160 cc segment के लिए। और इतना ज़्यादा फ़र्क नहीं आता है कि किसी बाइक में आपको 1 से 2 bhp extra मिल रही हो तो आपको उसी के लिए बस उस बाइक को पिक कर लेना चाहिए। खैर आपकी नीड क्या है वो आपको समझना बहुत ज़रूरी है। आपकी नीड क्या है, आपको परफॉर्मेंस ही चाहिए तो फिर एक अलग बात है, लेकिन आपको एक अच्छी बाइक चाहिए तो फिर बात करते हैं वीडियो में। तो देखो ऐसा नहीं है कि मैं किसी बाइक की बुराई कर रहा हूँ, ये बात हमेशा दिमाग में रखना। मैं बस वो चीज़ें बता रहा हूँ जो इस बाइक में अच्छी लग रही है मुझे, समझ रहे हो। तो बस वही है, हर चीज़ अपनी जगह बेस्ट होती है। जैसे कि मैंने आपको बताया ना कि आपको परफॉर्मेंस ही चाहिए, फिर आपको शायद कोई और बाइक ही भाएगी आपके मन को, और वो बाइक फिर बेस्ट है परफॉर्मेंस में ना।
लेकिन आपको काफ़ी चीज़ें और एक वैल्यू फॉर प्रोडक्ट चाहिए, डुअल चैनल ABS मिल जाता है बाइक के अंदर। खैर रिव्यू में और बात कर रहे हैं अपन, काफ़ी सारी चीज़ें बढ़िया देखने को मिल जाती है। स्मूथनेस है बाइक के अंदर सबसे अच्छी बात। और जब मैं बाइक को 120 तक लेके गया था तो मुझे वाइब्रेशन बहुत ही कम फील हो रहे थे, बहुत ही ना के बराबर वाइब्रेशन होते हैं ना। मतलब मैं ये कहना चाहता हूँ कि बेसिक टू वाल्व इंजन हो बाइक के अंदर, लेकिन इसमें वाइब्रेशन 160 सीसी की जितनी भी बाइक है, 160 सीसी की बात कर रहा हूँ मैं, उस सेगमेंट में जितनी बाइक है मुझे अभी तक शायद सबसे कम वाइब्रेशन इस बाइक के अंदर फील हुआ है, सबसे कम। तो अभी देखो नेक्स्ट चीज़ की बात करी जाए तो यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कंफर्ट के बारे में कि सिटिंग पोजीशन थोड़ी सी एग्रेसिव मिलती है आपको, मतलब बिल्कुल सीधा भी नहीं है कि बिल्कुल सीधा आप बैठे रहोगे बाइक के ऊपर और चलाते रहोगे बाइक को, हल्का सा तो बहुत ज़्यादा नहीं लेकिन हल्का सा आपको लीन होना पड़ता है बाइक पे और थोड़ा सा एग्रेसिव फील होता है, थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं थोड़ा, लेकिन मज़ा आता है। और ये जो सिटिंग पोजीशन है ना मेरे हिसाब से बेस्ट है स्पोर्ट बाइक के लिए, बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल। जैसे ऐसे ऐसे मान के चलो मैं ऐसे बैठ जाता हूँ बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल तरीके से, तो वहाँ पे ना वो फिर स्पोर्ट वाली फील नहीं आ पाती। देखो मुझे फिर वो वाली फील आती है क्रूज़र टाइप या फिर समझ रहे हो ना वो वाली। तो स्पोर्ट बाइक के हिसाब से जैसा सिटिंग पोजीशन होना चाहिए ना बाइक का, बिल्कुल परफेक्ट है, यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है कंफर्ट में और सिटिंग पोजीशन के अंदर। और यहाँ पे नेक्स्ट चीज़ की बात करी जाए तो क्लच काफ़ी लाइट है, आपको बिल्कुल भी ऐसा फील ही नहीं होगा कि आपने कब क्लच को दबाया और कब छोड़ दिया भाई, मुझे भी फील नहीं हुआ। और इसके अलावा नेक्स्ट चीज़ अपनी ब्रेकिंग, तो ब्रेकिंग वाइट काफ़ी सही है बाइक की, लेकिन एक चीज़ बता देता हूँ, बहुत ज़्यादा एग्रेसिव बाइक नहीं है लेकिन कॉन्फिडेंस अच्छा दे पाती है। ऐसा नहीं है कि कॉन्फिडेंस नहीं दे रही है, बहुत ज़्यादा एग्रेसिव बाइक आपको वहाँ देखने को मिल जाती है जो बहुत ज़्यादा परफॉर्मेंस ओरिएंटेड बाइक्स होती है, लेकिन सेगमेंट के हिसाब से सबसे अच्छी ब्रेक्स है बाइक के अंदर और डुअल चैनल ABS, इस वजह से आपको सेगमेंट के हिसाब से सबसे अच्छा कॉन्फिडेंस इस बाइक के ऊपर आ पाता है। तो ये काफ़ी बड़ा प्लस पॉइंट है इस बाइक के लिए। तो ब्रेकिंग काफ़ी अच्छी, वो ब्रेकिंग की बात हो गई, क्लच की बात हो गई, इंजन की बात हमने कर ली, बहुत ही स्मूथ है, रिफाइन है। और अगर आप इस बाइक को 110-100 की स्पीड में चलाओगे तो सबसे कम वाइब्रेशन शायद इसी बाइक में फील होगा। इसके अलावा बाइक की गियर शिफ्ट भी काफ़ी सही है, स्मूथ है, कोई शिकायत आपको गियर शिफ्ट से नहीं होगी। मिरर की विजिबिलिटी भी अच्छी है, मैंने आपको बता दिया है। ग्रिप्स की जो ये ग्रिप है ना, इनकी पकड़ काफ़ी सही है, मतलब आपके हाथ स्लिप नहीं होते। मैं बारिश में चला रहा हूँ लेकिन फिर भी बड़ा सही कॉन्फिडेंस बाइक दे रही है मुझे, बिल्कुल भी कॉन्फिडेंस लूज़ करने की या फिर कॉन्फिडेंस कम होने की वो नहीं आ रही कि मतलब मुझे यहाँ पे बाइक स्लो कर देनी चाहिए या फिर यहाँ पे ऐसे चलानी चाहिए, ऐसा नहीं है। जहाँ जैसा मेरा मन कर रहा है मैं वहाँ पे बाइक वैसे ही चला रहा हूँ भाई। इसके अलावा जो हेडलाइट का थ्रो वो भी बहुत ही ब्राइट है, अपनी जो N250 आती है उसी वाली हेडलाइट है, ब्राइटनेस को बहुत ही कमाल की है। ये चीज़ का मैं कंफर्म श्योर होकर बोल सकता हूँ कि सेगमेंट के अंदर इससे ज़्यादा ब्राइट हेडलाइट किसी बाइक में आपको देखने को नहीं मिलेगी।
तो जब वीडियो स्टार्ट हुई थी तब मैं यहीं पे खड़ा था और अभी भी मैं यहीं पे खड़ा हूँ। उसका रीज़न ये है कि मैं वीडियो पहले करके आ चुका था और आप सभी को मैंने ये चीज़ पहले ही बोल दी थी कि इस बाइक को मैं पूरे दिन चला चुका हूँ आज के टाइम और बारिश में ख़राब मौसम के अंदर, और अच्छे से परफॉर्मेंस टेस्ट भी किया है मैंने बाइक का, माइलेज टेस्ट भी किया है। सेफ्टी इस बाइक में बढ़ गई है डुअल चैनल ABS की वजह से, जो कि सेगमेंट में फर्स्ट टाइम है और मेरे लिए सबसे बढ़िया चीज़ है। मैं डुअल चैनल ABS के लिए किसी और बाइक को छोड़ सकता हूँ, चाहे उसमें 2-4 फीचर मुझे एक्स्ट्रा देखने को मिल जाए, मुझे उससे परवाह नहीं पड़ती है। लेकिन इंजन रिफाइन है, जैसा कि मैंने आपको वीडियो में बताया भी ना, तो काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो इस बाइक को अपने सेगमेंट में बहुत ही स्ट्रॉन्ग प्रोडक्ट बना देती है और मेरे हिसाब से एक बहुत ही वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट है। अगर आप परचेज करना चाहें तो बेझिझक परचेज कर सकते हो, आपको बिल्कुल भी सोचने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, 1-1.5 bhp power ज़्यादा होने से ये नहीं है कि बाइक अच्छी हो गई, सेफ्टी भी इंपॉर्टेंट है और स्टेबिलिटी भी, रोड पर बाइक चलती है तो स्टेबल भी होनी चाहिए, लुक्स भी अच्छे होने चाहिए, हर चीज़ अच्छी होनी चाहिए। तो इस वजह से मैं बोल रहा हूँ माइलेज भी काफ़ी सही है, लेकिन खरीदने से पहले एक बार आप टेस्ट राइड जरूर ले लें ताकि आपके दिल को संतुष्टि जरूर मिले। ये नहीं है कि आपने वीडियो देख ली और जाके परचेज कर ली, नहीं, एक बार टेस्ट राइड जरूर ले लेना, बस मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ। बाकी आपको बाइक कैसी लगी है मुझे कमेंट करके आप सभी जरूर बताना और इंस्टाग्राम पर बता देना है। अगर यूट्यूब पे कमेंट नहीं करते, मतलब कहने का मतलब इंस्टाग्राम पे आ जाओ यार, फॉलो कर लो। बाकी फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा, टेक केयर, ध्यान रखना, मस्त रहो, खुश रहो।